Hello friends, welcome to my channel Knowledge Mall. और आज की जो ये वीडियो है वो है BPSC के लिए, bpsc current affairs के लिए। ओके, current affairs के लिए इसमें 25 क्वेश्चंस दिए गए हैं। तो आप current affairs की जो तैयारी कर रहे हैं लगभग पूरा हो चुका होगा, तो इसमें कितने क्वेश्चंस आप स्कोर कर पा रहे हैं वो भी आप चेक कर सकते हैं। तो पहला जो क्वेश्चन दिया गया है वो है कि निम्नलिखित में से किन दो देशों के बीच नौसेनाओं का युद्ध अभ्यास बोंगो सागर बंगाल की खाड़ी में अक्टूबर 2020 में संपन्न हुआ? आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भारत और बांग्लादेश के बीच। भारत और बांग्लादेश के बीच नौसेनाओं का जो ये युद्ध अभ्यास है बोंगो सागर, ये संपन्न हुआ और इसमें जो है बंगाल की खाड़ी में जो संपन्न हुआ इसमें कई समुद्री अभ्यास और ऑपरेशन भी किए गए। पुस्तक अ टाइम फॉर मर्सी के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? आंसर है ऑप्शन डी, जॉन ग्रिशम। फ्रांसीसी ओपन टेनिस पुरस्कार 2020 महिला एकल विजेता निम्नलिखित में से कौन है? आंसर है इसका ऑप्शन बी, ईगा स्वीतेक, जो कि पोलैंड की है। महिला एकल उपविजेता सोफिया केनिन, जो कि अमेरिका की है। पुरुष एकल विजेता पूछा जाएगा तो राफेल नडाल, जो कि स्पेन के हैं, और उपविजेता नोवाक जोकोविच, जो कि सर्बिया के हैं। निम्नलिखित में से किस देश के वित्त मंत्री ने अगस्त 2020 में सिक्कों पर महात्मा गांधी के चित्रों को अंकित करने की सिफारिश की? आंसर है ऑप्शन ए, ब्रिटेन के वित्त मंत्री ने। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना की शुरुआत की है? आंसर है इसका ऑप्शन ई। तो ऑप्शन ई का मतलब यहाँ पे देख ही रहे हैं कि उपयुक्त में से कोई नहीं, या फिर इसमें से एक से अधिक अगर आंसर है तो भी आपका ऑप्शन नंबर ई होगा। तो यहाँ पे क्या सेंस है कि इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ये जो मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना है इसकी जो शुरुआत गुजरात सरकार ने महिलाओं को ब्याज मुक्त ऋण प्रदान करने के लिए सितंबर 2020 में मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना की शुरुआत की है। निम्न में से अर्थशास्त्र में 2020 के नोबेल पुरस्कार विजेता कौन है? आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ई। फिर से वही दोनों ऑप्शन, कोई नहीं या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक। तो यहाँ पर जो सेंस है तो वो है कि उपयुक्त में से एक से अधिक, आ, क्योंकि अर्थशास्त्र के क्षेत्र का 2020 का जो नोबेल पुरस्कार है वो अमेरिका के दो अर्थशास्त्री कौन-कौन, तो पॉल आर मिलग्रोम और रॉबर्ट बी विल्सन, इन दोनों को ही संयुक्त रूप से दिया गया है।
संपूर्ण भारत में स्वामित्व योजना को कब तक लागू किया जाना है? आंसर है इसका ऑप्शन बी 2024 तक। तो स्वामित्व योजना का जो मकसद है वो है ग्रामीण क्षेत्रों में घरों के जो मालिक हैं, मालिकों को अधिकार संबंधी रिकॉर्ड से संबंधित संपत्ति कार्ड उपलब्ध कराना। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने गरीबों के लिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत कितने लाख करोड़ रुपए के पैकेज की घोषणा की थी? आंसर है ऑप्शन बी 1.70 लाख करोड़ रुपए की। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना की निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? आंसर है इसका ऑप्शन सी। पूछा गया था कि कौन सा गलत कथन जो है गलत है, तो केवल तीन गलत है। यहाँ पे है कि तीन करोड़ गरीब वरिष्ठ नागरिकों, गरीब विधवाओं और गरीब दिव्यांगजनों को दो हजार रुपये की अनुग्रह राशि दिए जाने का प्रावधान है। तो गलत क्या है यहाँ इसमें कि दो हजार रुपये नहीं बल्कि एक हजार रुपये की अनुग्रह राशि दिए जाने का प्रावधान है। बाकी के दोनों ऑप्शन सही हैं कि मनरेगा के तहत मजदूरी को एक सौ बिरासी रुपया से बढ़ाकर दो सौ दो रुपये प्रतिदिन किया जाएगा और 20 करोड़ महिला जन खाता धारकों को अगले तीन माह तक हर माह पाँच सौ रुपये दिया जाएगा। मार्च 2020 में संयुक्त राष्ट्र की कौन सी एजेंसी भारत की नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है? आंसर है ऑप्शन सी यूएनएचआरसी यानी कि संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार उच्चायुक्त कार्यालय द्वारा। वैश्विक भूख सूचकांक 2020 ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020 में भारत का स्थान निम्नलिखित में से कौन सा रहा? आंसर है ऑप्शन ए चौरानवे स्थान इसमें रहा भारत का। और 107 देशों वाले सूचकांक में भारत का जो है 27.2 स्कोर के साथ चौरानवे स्थान प्राप्त किया। और अगर प्रथम स्थान पूछा जाए तो प्रथम स्थान बेलारूस का है। फरवरी 2020 को संपन्न टेनिस प्रतियोगिता मैक्सिको ओपन 2020 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? आंसर है ऑप्शन सी राफेल नडाल। और अगर उप विजेता पूछा जाए तो टेलर फ्रिट्ज थे। मार्च 2020 को माउंट मोरापी सॉरी माउंट मेरापी ज्वालामुखी में विस्फोट प्रारंभ हुआ। यह किस देश में स्थित सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है?
आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इंडोनेशिया में। विश्व रंगमंच दिवस कब मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन डी, 27 मार्च को। विश्व रंगमंच दिवस की स्थापना 1961 में इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट द्वारा की गई थी और इसका मकसद जो है दुनिया भर में रंगमंच को बढ़ावा देना और लोगों को रंगमंच के सभी रूपों के मूल्यों से अवगत कराना है। लोकतंत्र की मांग हेतु प्रदर्शनकारियों द्वारा अपने राजतंत्र के विरोध का रोचक तरीका थ्री फिगर सैल्यूट का संबंध निम्नलिखित में से किस देश से है? आंसर है ऑप्शन नंबर ए, थाईलैंड से। बिहार के कुल ऐसे कितने शहर हैं जो स्मार्ट सिटी बनाने की योजना में शामिल हैं? आंसर है इसका ऑप्शन ए, चार शहर। कौन कौन से? तो भागलपुर, बिहार शरीफ, मुजफ्फरपुर और पटना। अयोध्या स्थित राम मंदिर के मुख्य वास्तुकार निम्नलिखित में से कौन हैं? आंसर है ऑप्शन सी, चंद्रकांत भाई सोमपुरा। मंदिर के लिए मुख्य डिजाइन 1988 में अहमदाबाद के सोमपुरा परिवार द्वारा तैयार किया गया था तथा इसका मुख्य वास्तुकार चंद्रकांत भाई सोमपुरा है। भारत सरकार ने बिहार के रवीश कुमार को निम्नलिखित में से किस देश का राजदूत नियुक्त किया है? आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, फिनलैंड का। और रवीश कुमार जो है बिहार भागलपुर जिले के नाथनगर के रहने वाले हैं। ग्रीन बजट पेश करने वाला पहला राज्य निम्नलिखित में से कौन है? आंसर है ऑप्शन डी, बिहार। वर्ष 2020-21 के लिए सुशील कुमार मोदी ने बजट के साथ साथ ग्रीन बजट भी पेश किया। जल जीवन हरियाली अभियान इस ग्रीन बजट का महत्वपूर्ण अंश है। स्टॉकहोम समझौता का संबंध निम्न में से किससे है? आंसर है ऑप्शन ए, अस्थायी कार्बनिक प्रदूषक से पर्यावरण को सुरक्षित करना। स्टॉकहोम समझौता मानव स्वास्थ्य और पर्यावरण को पीओपी जैसे अस्थायी कार्बनिक प्रदूषण से बचाव के लिए एक वैश्विक संधि है। अक्टूबर 2020 में गंगा नदी में डॉल्फिन आधारित इको टूरिज्म कार्यक्रम डॉल्फिन सफारी की शुरुआत किस राज्य में की गई?
आंसर है इसका ऑप्शन ई। ऑप्शन ई का मतलब कोई नहीं या फिर एक से अधिक, तो इसका आंसर है एक से अधिक के अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर ई। कौन कौन तो इसमें राज्य आ जाएंगे? उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल। 5 अक्टूबर 2020 को गंगा नदी डॉल्फिन दिवस के अवसर पर राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन ने गंगा नदी में डॉल्फिन आधारित इको टूरिज्म कार्यक्रम की शुरुआत की, जिसमें कि डॉल्फिन सफारी भी शामिल है। और यह डॉल्फिन सफारी तीन राज्यों बिहार, पश्चिम बंगाल और उत्तर प्रदेश में की गई है। जुलाई 2020 में किस देश में स्थित हागिया सोफिया संग्रहालय को मस्जिद के रूप में परिवर्तित कर दिया गया? आंसर है ऑप्शन नंबर ए, तुर्की में। अप्रैल 2020 में भारतीय वायुसेना ने ऑपरेशन संजीवनी के तहत किस देश को कोविड 19 से लड़ने हेतु आवश्यक चिकित्सा आपूर्ति प्रदान की? आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मालदीव को। वर्ष 2020 के प्रसिद्ध डैन डेविड पुरस्कार से किस भारतीय को सम्मानित किया गया? आंसर है option number D, doctor Geeta Sen को। यह पुरस्कार डैन डेविस फाउंडेशन विद्यालय द्वारा प्रदान किया जाता है। यह पुरस्कार अतीत, वर्तमान और भविष्य माननीय उपलब्धि के क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करता है और उसी के लिए दिया जाता है। निम्नलिखित में से किस देश को वर्ष 2021-22 के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य के रूप में जून 2020 में नहीं चुना गया है? आंसर है ऑप्शन डी, कनाडा को नहीं चुना गया है। बाकी का ऑप्शन जो है आयरलैंड, नॉर्वे, मैक्सिको, इन सबको चुना गया है। जून 2020 को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यता 2021-22 के लिए पांच देशों को दिया गया, जिसमें भारत, आयरलैंड, नॉर्वे, मैक्सिको तथा केन्या को चुना गया है। तो ये थे 25 क्वेश्चंस का सेट। आप चाहें तो कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर भी लिख सकते हैं कि आपने कितना स्कोर इसमें कर पाया। तो अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक, कमेंट एंड शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।